नवस्कार साथियों सित्कालिन सत्रका आज प्रथम दिवस हैं यह सत्रम महत्वपूर्ण इसलिए हैं क्योंकि पंद्रा अगस के पहले हम मिले थे पंद्रा अगस को आजहादी के 75 वर्ष पुर्ण हुए है और अब हम अमृत काल की यात्रा में आगे बढ़ रहे हैं एक ऐसे समय हम लोग आज मिल रहे हैं जब देश को हमारे हिंदुस्तान को जी ट्विंटी की मेजबानी का अवसर मिला है विश्व समुदाय में जिस प्रकार से भारत का स्थान बना है जिस प्रकार से भारत से अपेक्षाएं बड़ी हैं और जिस प्रकार से भारत वैश्विक मंच पर अपनी भागिदारी बढ़ाता जा रहा है ऐसे समय यह जी ट्विंटी की मेजबानी भारत को मिलना एक बहुत बड़ा आउसर है यह जी ट्विंटी समीट यह सिर्फ एक डिप्लोमाटिक इवेंट नहीं है लेकिन यह जी ट्विंटी समीट एक समगर रूप से मैं भारत के सामर्थ को बिश्व के सामने प्रस्तित करने का अउसर है इतना बड़ा देश मदर बेमोक्रेसी इतनी विवीदत आएं इतना सामर्थ पूरे विश्व को भारत को जानने का एक बहुत बड़ा आउसर है और भारत को पूरे विश्व को अपना सामर्थ जताने का भी बहुत बड़ा आउसर है पिछली दिनों मेरी सभी दल के अधिक्षों से बहुत ही सानुकुल वातावण में चर्चा हुई है सदन में भी इसका प्रतिविम जुरुन नजर आएगा सदन से भी वही स्वर उठेगा जो भारत के सामर्थ को दुनिया में प्रस्तूत करने के लिए काम आएगा इस सत्र में देश को विकास की नई उचाईयों पर ले जाने के लिए बर्तमान वैश्विक परिस्तित्यों में भारत को आगे बढ़ाने के नई अवसर उन सब को ध्यान में रख करके कई महत्वपूर्ण निर्णई सत्र में करने का प्रयास होगा मुझे विश्वास है कि सभी राजरितिक दल चर्चा को और मुल्ली वृद्धी करेंगे अपने विचारों से निर्णईों को नई ताकत देंगे दिशा को और स्पस्त दुप से उजागर करने में मदद करेंगे पार्लामेंट के इस ट्रम का कारकाल का जो समय अभी बचा है मैं सभी पार्टी के लीडर्स को और सभी फ्लोर लीडर्स को बहुती आगरह करना चाहता हूं कि जो पहली बार सदन में आये हैं जो नए सांसद है जो युवा सांसद है उनके उजवल भविश्य के लिए और लोकतंत्र की भावी पीड़ी को तयार करने के लिए हम जादा से जादा अवसर उन सब को दें चर्चावों में उनका भागीदारी बढ़े पिछलों दिनों करीब करीब सभी दलों के किसी ने किसी सांसद से मेरी अनपचारिक मुलागा दे जब भी हुई है एक बात जुरूर सब सांसद कहते हैं कि सदन में होहला और फिर सदन सगित हो जाता है उससे हम सांसदों का नुक्षान भावत होता है युवा सांसदों का कहना है कि सत्र न चलने के कारण चर्चा न होने के कारण हम जो यहां सीखना चाहते हैं हम जो समझना चाहते हैं क्योंकि यह लोक्तंत्र की बहुत बड़ी विश्विव जाने हैं हम उससे अच्छूत रह जाते हैं हमें वो सभवागे नहीं मिल रहा है और इसलिए सदन का चलना बहुत जरूरी है यह सभी दल के युवा सांसदों का खास तोर पर स्वर निकलता है मैं समझता हूं कि और विपक्ष के जो सांसदे उनका भी यह कहना है कि डिवेट में हमें बोलने का आउसर नहीं मिलता है उसके कारण सदंसगीद हो जाता है उसके कारण होगला होता है उसके कारण हमें बहुत नुक्षाल होता है मैं समझता हूँ कि सभी फ्लोर लीडर सभी पार्टी लीडर हमारे इन सांसदों की वेदना को समझेंगे उनके विकास के लिए देश के विकास में उनके सामर्थ को जोड़ने के लिए उनका जो उत्सा है उमंग है उनका जो तजुर्वा है उन सब का लाग देश को मिले निर्णव में मिले निर्णे प्रक्रियाओं में मिले ये लोग तंत्र के लिए बहुत आवश्चक है मैं बहुत ही आंग्रह के साथ सभी दलों से सभी सांसदों से इस सत्र को और अधिक प्रोड़क्टिव बनाने की दिशा में सामुहिक प्रयास हो इस सत्र में एक और भी सवभाग्य है कि आज पहली बार हमारे उपराश्पति जी राजसभागे सभावती के रूप में अपना कारकाल प्रारंब करेंगे उनका यह पहला सत्र होगा और पहला दीन होगा जिस प्रकार से हमारे राश्पति द्रवपदी मुर्मुजी ने भारत की महान विरासत हमारी आदिवासी परंपराओं के साथ देश को गवरो बढ़ाने में बहुत बड़ी भूमिका निभाई है उसी प्रकार से एक किसान प अधिपद्व और आज राजसाभा के सभापति के रूप में देश के गवरों को बढ़ाएंगे सांसदों को प्रेरित करेंगे प्रोथ्साहित करेंगे उनको भी मेरी तरफ से मैं अनेक अनेक शुपकावनाय देता हूं बहुत बहुत धन्यवाद साथियों नमस्कार हुआ